जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, इस संसार में हर व्यक्ति किसी न किसी तरह की समस्या से पीड़ित है और ज़्यादातर व्यक्ति यदि किसी समस्या से पीड़ित हैं या जो समस्याएँ ज़्यादातर जिस कारण से उत्पन्न होती हैं, पैदा होती हैं, वो है पैसा। पैसों से काफ़ी समस्याएँ उत्पन्न हो जाती हैं। पैसों के चलते इंसान बीमारी का इलाज नहीं कर पाता है, इंसान के व्यक्ति का व्यक्ति से रिश्ता बिगड़ जाता है। पैसों के चलते व्यक्ति को काफ़ी तकलीफ़ें होती हैं और इस तकलीफ़ को दूर करने के लिए व्यक्ति तरह तरह के प्रयत्न करता है। इंसान कामकाज बदलने का प्रयत्न करता है, बिजनेस को बदलता है, अपनी जगह को बदल देता है, सारी चीज़ें इतने प्रयत्न करता है, उस चीज़ को प्रयत्न बदलने के लिए हर यथासंभव प्रयत्न करता है। और कोई कोई व्यक्ति इसके लिए तंत्र मंत्र का भी सहारा लेते हैं। तो जो व्यक्ति तंत्र मंत्र का भी सहारा लेते हैं उनके लिए आज मैं एक उपाय बता देना चाहता हूँ कि इस उपाय को करने से यदि आपके जीवन में पैसों से संबंधित कोई समस्या है या अन्यथा कोई भी ऐसी समस्या है जो किसी भी तरह के प्रयत्न करने के बावजूद भी दूर नहीं हो पा रही है, तो इस उपाय को करने से वो समस्या आपके लिए दूर हो जाएगी। और जो हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा बताए जाने वाले उपाय आप तक आसानी से पहुंच सकें। तो चलिए दोस्तों, बताता हूं आज का उपाय कि आज के उपाय में आपको करना क्या है। शनिवार की रात्रि को इस उपाय को करना है। सूर्योदय, सूर्यास्त के बाद से लेके रविवार के सूर्योदय तक आप कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय में आपको करना क्या है कि कागज़ का एक सफ़ेद कागज़ का आपको चौकोर टुकड़ा लेना है और इसमें आपको काले रंग से, आप इसके लिए काली पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं, काले रंग का या किसी भी तरह का कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें आपको लिख देना है फट स्वाहा। कागज़ पे आपको लिख देना है फट स्वाहा। यदि आप परेशान हैं या आपका अपना कोई परेशान है, मान लीजिए किसी को बीमारी है या आपको कोई तकलीफ़ है या पैसों टकों की तकलीफ़ है, कोई भी तकलीफ़ है, तो आप अपने सर से पाँव तक इसको 11 दफ़े वार लें। यदि कोई व्यक्ति है, उसको बीमारी है, नहीं जा रही है, तो उसके भी सर से पैर तक घुमा करके आप इसको 11 दफ़े वार लें। इसके बाद में दक्षिण दिशा की तरफ मुख रख करके बैठ जाएं और कोई पात्र नीचे रख लें, उसमें दो कपूर जला लें, दो कपूर की गोटी को जला लें और उससे इस कागज़ को आप जला दें।
शनिवार की रात्रि को इस उपाय को आपको करना है। जो व्यक्ति यदि किसी बीमारी से पीड़ित है तो उसके ऊपर से आप ग्यारह दफ़े वार लें। यदि आप किसी भी तरह की समस्या से पीड़ित हैं तो आप अपने सर से पाँव तक इसको ग्यारह दफ़े वार लें। कोई बच्चा है जिसे नींद नहीं आती है, सपने में एकदम जाग उठता है, कोई बड़ा है जिसको भय लगता है, ऐसे सारी ही समस्याओं के लिए इसको आप ग्यारह दफ़े वार लें। फिर दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके बैठ जाएं, किसी पात्र में दो कपूर जला लें, उससे इस कागज़ को आप जला दें। अब इसकी जो राख बचती है इसको कहीं बहते हुए पानी में बहा दें या थोड़ा सा गड्ढा खोद करके इसको डांट दें। आप देखेंगे कि आपकी जो कोई भी समस्या होगी, यदि आपको कोई ऐसा है कि आपके कामकाज में किसी ने कुछ करवा दिया है, पैसा टका आना रुक गया है, तो आप देखेंगे कि इसका बहुत जल्द, बहुत त्वरित इसका असर होता है और कितनी जल्दी आप खुद महसूस करेंगे कि आपके सारे ही काम बनने लग जाएंगे। शनिवार के दिन करना है आपको, सूर्यास्त से लेके रविवार के सूर्योदय के मध्य तक करना है। दक्षिण दिशा की तरफ मुख रख करके आराम से बैठ करके कहिए करिए, किसी को मालूम ना पड़े क्योंकि टोटका है, शांति से कीजिए, ज़्यादा लोगों को मालूम पड़नी चाहिए नहीं। और आपका जो कोई भी समस्या होगी या काम होगा वो बहुत जल्द बन जाएगा। ठीक है, चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।